मूली के फ़ायदे क्या-क्या होते हैं? ये हमारे एसिडिटी को कम करने में मदद करता है, खाना पचाने में मदद करता है, साथ ही साथ इंडाइजेशन की जो प्रॉब्लम होती है, कॉन्स्टिपेशन की जो प्रॉब्लम होती है, उसमें भी ये रिलीफ करता है। खून की कमी जिन मरीजों को होता है उसमें भी ये बहुत ज़्यादा फ़ायदा करता है। इसके अंदर फॉलिक एसिड, इसके अंदर कैल्शियम, मैग्नीशियम, इसके अंदर फाइबर की मात्रा बहुत अच्छी होती है, इसके अंदर कार्बोहाइड्रेट की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, जिससे हमारे हेल्थ पर बहुत ही अच्छे प्रभाव पड़ते हैं। मूली के बारे में आज के इस वीडियो में हम जानेंगे मूली के फ़ायदे क्या होते हैं, इसे इंग्लिश में क्या कहते हैं और हिंदी में इसे हम क्या कहते हैं और इसका मेडिकल नेम क्या होता है। तो आज के इस वीडियो में डिटेल में हम समझेंगे मूली के बारे में, मूली के क्या क्या हेल्थ Benefits आपको मिल सकते हैं। मूली को हिंदी में मूली कहा जाता है, इंग्लिश में इसे radish कहते हैं और मेडिकल लैंग्वेज में इसे हम कहते हैं रेफिनस सटाइवस। इसके अंदर काफ़ी अच्छी मात्रा में कार्बोहाइड्रेट की मात्रा मिलती है। कार्बोहाइड्रेट अच्छा होने के कारण ये वज़न बढ़ाने में, साथ ही साथ ये हमारी डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होता है। अगर आप डाइजेस्टिव सिस्टम प्रॉब्लम से रिलेटेड आपको कोई प्रॉब्लम्स है या आप जूझ रहे हैं ऐसी समस्याओं से, तो आपके लिए मूली का सेवन करना बहुत ही ज़्यादा लाभकारी होता है। मूली के अंदर यानी radish के अंदर आपको फाइबर की बहुत अच्छी मात्रा मिलती है। फाइबर इसके अंदर कम से कम चार से छः ग्राम होता है पर हंड्रेड ग्राम में, यानी कि अगर आप एक मूली भी खाते हैं तो इसके अंदर आपको काफ़ी अच्छी फाइबर की मात्रा मिल जाती है। और फाइबर के अलावा इसके अंदर कार्बोहाइड्रेट की मात्रा मिलती है जो बारह से सोलह ग्राम होता है। और इसके साथ में इसके अंदर फॉलिक एसिड मिलता है, जो कि खून की कमी जब मरीज को होती है तो फॉलिक एसिड, आयरन की टैबलेट्स आपको दी जाती हैं, तो आपको खून बढ़ाने में मदद होती है। लेकिन अगर आपको खून की कमी है और अगर आप मूली का सेवन करते हैं तो ये बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होता है। साथ ही साथ ये हमारी रेड ब्लड सेल्स यानी आरबीसीज को टूटने से रोकता है। तो अगर आरबीसीज का डिस्ट्रक्शन हो रहा है तो ऐसे पेशेंट में मूली बहुत ज़्यादा उपयोगी होता है। अब आप एक, एक रिलेशन यहाँ पर देखिएगा कि जॉन्डिस का मरीज जो होता है यानी कि पीलिया का जो मरीज होता है उसमें आरबीसीज का डिस्ट्रक्शन सबसे ज़्यादा होता है, जिसके कारण पीलिया हो जाता है मरीज को। तो कई बार आपको सजेस्ट किया जाता है पीलिया के अंदर कि आपको मूली खाना चाहिए। तो आप समझ सकते हैं कि ये जो साइंटिफिकली वीडियो है वो आपको एक एक्सपीरियंस के हिसाब से भी आपको ये जानकारी मिल रही है और आपको जो पुराने ज़माने में हमारे बुज़ुर्ग बताए के गए हैं वो भी आपको जानकारी इस वीडियो में मिल रही है। तो पीलिया के जो पेशेंट्स थे उनमें भी मूली का सेवन बताया गया था, जो साइंटिफिकली आज आपने देख लिया कि ये आरबीसीज का जो डिस्ट्रक्शन होता है, यानी कि जो हमारी खून की सेल्स होती हैं, आरबीसीज लाल रक्त कणिकाएं, उन्हें टूटने से बचाता है। तो आपको खून की कमी नहीं होगी और खून बढ़ाने के लिए भी इसके अंदर फॉलिक एसिड की मात्रा अच्छी होती है। तो फॉलिक एसिड होता है, साथ ही साथ इसके अंदर पोटेशियम की मात्रा अच्छी होती है। तो पोटेशियम हमारे बॉडी में क्या होता है, ये ब्लड प्रेशर को मेंटेन करता है, ब्लड प्रेशर को नॉर्मल रखने में, कम करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। अगर किसी पेशेंट का आपने देखा होगा कि बहुत ज़्यादा ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, हाई हो जाता है, तो मूली का सेवन करने से उसका ब्लड प्रेशर ज़्यादा नहीं बढ़ेगा और ब्लड प्रेशर मेंटेन रहता है। साथ ही साथ इसके अंदर फाइबर की मात्रा मैंने आपको बताया बहुत अच्छी होती है, तो फाइबर अच्छा होने के कारण इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल इंग्रेडिएंट्स आपको मिलते हैं, जो हमारे खाना पचाने में, आप सब जानते हैं कि फाइबर जो होता है खाना पचाने के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है, तो खाना पचाने में बहुत ज़्यादा सहायता करता है, कॉन्स्टिपेशन आपको नहीं होगा और इसके अंदर आपको एसिडिटी कम करने में मदद करता है, बीपी को कंट्रोल कम करने कंट्रोल करने में मदद करता है। साथ ही साथ ही हमारे डाइजेशन को इम्प्रूव करता है, यानी खाना खाने की जो प्रोसेस है, खाना पचाने की जो प्रोसेस है उसे भी ये मजबूत करता है। साथ ही साथ ये स्किन के लिए बहुत ज़्यादा होता हेल्पफुल होता है, एक्ने के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा माना जाता है। साथ ही साथ ये ड्राई स्किन के लिए बहुत अच्छा माना जाता है। अगर किसी की ड्राई स्किन रहती है तो ऐसी स्थिति में उनको radish का सेवन करना चाहिए। और अगर किसी पेशेंट को डिहाइड्रेशन हो जाता है तो इसके अंदर पानी की भी बहुत अच्छा मात्रा मिलता है, तो इसके अंदर पानी की मात्रा मिलने के कारण आपको हाइड्रेटेड आपकी बॉडी रहती है और साथ ही साथ ये ऑक्सीजन की लेवल को भी हमारे बॉडी के अंदर बढ़ाता है। तो इसके बहुत सारे ऐसे हेल्थ बेनिफिट्स हैं। कैसे हमें खाना चाहिए, इसे आप सैलेड के रूप में खा सकते हैं, इसे आप सब्जी बना करके खा सकते हैं, आप इसे नॉर्मली चलते फिरते भी आप मूली का सेवन कर सकते हैं। इसका छिलका उतार कर भी आप इसे अगर खाएंगे तो इसका टेस्ट बढ़ जाता है, थोड़ा-थोड़ा मीठा लगने लगता है। इसके जो छिलका जो होता है इसका, उससे आपको थोड़ा सा मिर्ची जैसा हल्का सा आपको टेस्ट देखने को मिल सकता है, लेकिन छिलका अगर आप हटा दें तो इसका मीठा स्वाद जो है आपको मिल सकता है। तो मूली खाने के बहुत अच्छे फ़ायदे हैं। आप सर्दियों में भी मूली खा सकते हैं, क्योंकि सर्दियों के सीज़न में मूली सबसे ज़्यादा आता है और सीजनल जो फ्रूट्स होते हैं, सीजनल जो हरी सब्जियां होती हैं, हमें खाना चाहिए, हमें सेवन करना चाहिए। तो आज से आप मूली का सेवन ज़रूर करेंगे, मुझे आशा है, और आप काफ़ी सारे हेल्थ बेनिफिट्स मूली से लेंगे। मैं फिर मिलता हूँ इसी तरीके से नई वीडियो में, तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप हमारे ब्लॉग पर नहीं गए हैं तो ब्लॉग पर हमें ज़रूर फॉलो करें। Instagram पर आप हमें फॉलो कर सकते हैं, जहां पर हम काफ़ी हेल्थ से रिलेटेड छोटे-छोटे वीडियोस अपलोड करते हैं और ब्लॉग पर भी हम बहुत शॉर्ट वीडियोस अपलोड करते हैं। साथ ही साथ हमें फेसबुक पर फॉलो कर सकते हैं, Twitter पर फॉलो कर सकते हैं और हमें सपोर्ट कर सकते हैं इस वीडियो को शेयर करने के जरिए। नमस्कार, thanks for watching, have a nice day, bye bye, जय हिंद।